हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आमिर है और wifistudy 2.0 पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, जो कि Unacademy का ही एक पार्ट है। आ जाइए दोस्तों, जुड़ जाइए मेरे साथ में और आज हम इस सफर को और आगे की ओर लेकर चलते हैं और उन सभी क्वेश्चंस के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं जो आपके प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस पेपर में पूछे गए थे या फिर आपके और क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो जल्दी दोस्तों, फटाफट जल्दी से जल्दी आ जाइए और मेरे साथ में आकर जुड़ जाइए, ठीक है। वेरी गुड इवनिंग कविता रानी, बहुत बहुत स्वागत आपका। जल्दी से जल्दी आप सभी के सभी अपने सभी दोस्तों तक इसे पहुंचाकर फटाफट से ज्वाइन कीजिए दोस्तों। जल्दी से जल्दी सभी अपने दोस्तों तक इसको शेयर कर दीजिए, जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए दोस्तों। Very good evening all of you, आप सभी का यहां पर बहुत बहुत स्वागत। Very good evening, very good evening Naveena, Jyoti Srivastava, very good evening बेटा। जल्दी से जल्दी अपने सभी ग्रुप्स को भेज दीजिए, ग्रुप में भेज दीजिए और सबको शेयर कर दीजिए। तो फटाफट सभी को शेयर कर दीजिए ताकि ये सभी तक पहुंच जाए। जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए बिल्कुल। Very good evening Satyam, Sandeep, Vijay, Jyoti, बहुत बहुत स्वागत आपका। प्रणाम, खुश रहिए आप सभी। चलिए इस सेशन को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं हमारी स्पेशल क्लास के बारे में। आप सभी लोग मेरी स्पेशल क्लास भी आसानी से पढ़ सकते हैं और अगर आप स्पेशल क्लास पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरे कोड AMIRYT के द्वारा स्पेशल क्लासेस को भी पढ़ सकते हैं जो कि फ्री होती है। इसके अलावा अगर आप सभी कोई भी प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो भी आपको ये कोड काम में आएगा और इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। अगर आप मेरे स्पेशल बायोलॉजी कोर्स के साथ में जुड़ना चाहते हैं तो वो 11 दिसंबर 2020 को सुबह 7:30 बजे शुरू होने वाला है। तो आप सभी का वहां पर बहुत बहुत स्वागत। लक्ष्मी यादव बिल्कुल।
<clears throat> दिनेश, मैं बिल्कुल ठीक हूं, आप कैसे हो? Prabhat, hello, how are you? Mohini, very good evening. Unacademy learning app को इंस्टॉल करके जल्दी से जल्दी अपने इस अकाउंट को लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद में आप ssc एग्जाम को सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद में आप गेट सब्सक्रिप्शन स्लाइड पर जा सकते हैं, जिसमें आपको आपका पेमेबल अमाउंट की एक लिस्ट आपको नजर आएगी, या फिर अगर आप चाहें तो आप मुझे double A M I R K H A N या वीडियो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस लिंक को फॉलो करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहां से आप मुझसे बात कर सकते हैं। ठीक है, चलिए इसके अलावा अगर जब आप सब्सक्रिप्शन अगर लेना चाहते हैं तो आप क्या काम करेंगे, सब्सक्रिप्शन स्लाइड पर जाएंगे। स्लाइड पर जाने के बाद में आपके सामने यहां पर पेमेबल अमाउंट की एक लिस्ट नजर आएगी और जैसे ही आप मेरा कोड अप्लाई करेंगे A M I R Y T, आप देखेंगे कि टेन परसेंट ऑफ आपको यहां पर होता हुआ नजर आएगा। ठीक है, इसके अलावा आप देखेंगे कि आपका छह हजार का कोर्स आपके कोड के अप्लाई करने के बाद में चौवन सौ रुपए का पड़ेगा। आ, नमस्ते लोकेश, लक्ष्मी, मैं अच्छा हूं, आप कैसे हैं? आप अपने पॉइंट्स को रिडीम करेंगे, रिडीम करने के बाद में आपको पता लगेगा कि आपका जो अमाउंट है वो और कम हो जाता है। ठीक है, इसके बाद आपके पास पेमेंट मेथड्स हैं, डेबिट है, क्रेडिट है, EMI, UPI, wallet, net banking, किसी के भी थ्रू आप मेरे साथ में आकर जुड़ सकते हैं प्लस पर। ठीक है, Vinod, hello, how are you. चलिए फटाफट दोस्तों इसको शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों तक और फिर स्टार्ट करते हैं हम आज का अपना पहला क्वेश्चन आपके सामने। मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनी अपशिष्ट पदार्थ कौन सा होता है? Which is the main nitrogenous waste in human body? It's urea, ammonia, uric acid या अमोनियम नाइट्रेट। क्या है आपका जवाब? जल्दी से अपना जवाब दीजिए। Hello Sanchita, how are you? बिल्कुल लक्ष्मी जी, बहुत बहुत आपका आभार। ठीक है, ठीक है, okay Dinesh, very good evening Janvi, Manisha, Prabhat, Deepshikha Pandey, very well done. आप सभी का यहां पर बहुत बहुत स्वागत। बिल्कुल आप सभी का यहां पर बहुत बहुत स्वागत।
चलिए बिल्कुल यहां पर आपके द्वारा दिया हुआ जवाब एग्जैक्टली बिल्कुल सही है और आंसर है यूरिया। मनुष्य के शरीर में जो सबसे प्रमुख नाइट्रोजनी पदार्थ बनता है या नाइट्रोजनी अपशिष्ट बनता है, वो अपशिष्ट हमेशा यूरिया कहलाता है। क्यों कहलाता है आपको पता है? वेरी गुड इवनिंग सीताराम। इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन है कि मनुष्य जो है वो यूरियोटेलिक प्रकार का उत्सर्जन दर्शाता है। ठीक है, यूरियोटेलिक प्रकार का उत्सर्जन दर्शाता है, इसीलिए यहां पर जो मेन प्रोडक्ट बनता है वो बिल्कुल यूरिया बनता है। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अगर हम बात करें स्तनधारी में, तो स्तनधारी यूरिया कहां बनाते हैं आपके हिसाब से? अंतु कुमारी नमस्कार, very good evening Vaibhavi, hello. तो अगर हम बात करें अपने मैमल्स के बारे में, स्तनधारियों के बारे में, तो स्तनधारी कहां पर यूरिया बनाते हैं? लीवर में, वृक्क में, तिल्ली में या मूत्राशय की थैली में? कहां पर यूरिया बनता है जल्दी बताइए। Kumar Ajit very good evening. आप सभी से दरखास्त, please like and share the session. दोस्तों सभी दोस्तों से छोटी सी अपील है कि जल्दी से जल्दी सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए फटाफट से। वेरी गुड, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब। आंसर है लीवर, क्योंकि आपके लीवर में क्या होता है, आपके लीवर में जो अमोनिया होती है वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में क्रिया करती है और क्रिया करने के बाद बनाती है NH2CONH2। ठीक है, इसका जो केमिकल नेम होता है वो कार्ब एमाइड होता है। ठीक है, इसको कार्ब एमाइड के नाम से जाना जाता है। मैं हिंदी में लिख देता हूं, कार्ब एमाइड के नाम से जाना जाता है और यही यूरिया कहलाता है। ठीक है भाई, क्लियर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि इनमें से कौन सी है? अधिवृक्क ग्रंथि है, अवटु ग्रंथि है, पीयूष है या अग्नाशय है? आपके हिसाब से इनमें से कौन सी ग्रंथि सबसे छोटी ग्रंथि मानी जाती है? जल्दी बताइए। बहुत बढ़िया, बिल्कुल जल्दी से जल्दी अपने क्वेश्चंस को कर दीजिए।
थोड़ा सा जल्दी आंसर दीजिए भाई। वेरी गुड, बिल्कुल यहां पर सही जवाब आप सभी के द्वारा, बिल्कुल सही जवाब और आंसर है पीयूष ग्रंथि। याद रखना, अगर इस ऑप्शन में कहीं पर भी पीनियल ग्रंथि होती, अगर यहां पर कहीं पर भी पीनियल ग्रंथि होती तो हम पीनियल ग्रंथि को सबसे छोटी ग्रंथि मानते, यहां तक कि पीयूष से भी छोटी ग्रंथि मानते, सबसे छोटी। लेकिन कहीं भी अगर ऑप्शन के अंदर इनमें से अगर देखा जाए तो कहीं पर भी आपको पीनियल ग्रंथि नजर नहीं आ रही, इसीलिए आप इसको पिट्यूटरी ग्लैंड को और पीयूष ग्रंथि को सबसे छोटी ग्रंथि मानेंगे। ठीक है दोस्तों, ये आप थोड़ा सा अच्छे से याद कर लेना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि मनुष्य में रुधिर को कहां छाना जाता है, तो आपके हिसाब से मनुष्य का रुधिर कहां छनता है? फेफड़ों में छनता है, बोमेन संपुट में छनता है, कुंडलीकृत नलिकाओं में छनता है, या फिर मूत्र वाहिनियों में छनता है? आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? मालचंद, याद रखना कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती रहती है पीनियल ग्लैंड का आकार हमेशा रिड्यूस होता रहता है, घटता रहता है, इसीलिए इसको सबसे छोटी ग्रंथि माना जाता है। चलिए अपने सभी दोस्तों को शेयर कीजिए फटाफट और आ जाइए मेरे साथ में जुड़ के। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा, क्या बात है, बिल्कुल सही जवाब। आर आंसर है बोमेन संपुट। इसको बोमेन कैप्सूल के नाम से भी जाना जाता है। क्या कहते हैं इसको? बोमेन कैप्सूल। तो बोमेन कैप्सूल के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये कहां पाई जाती है? किडनी में पाई जाती है। ठीक है, चलिए राजन वर्मा कोई बात नहीं, जल्दी से आ जाइए। किडनी के अंदर पाया जाता है, नेफ्रॉन का पार्ट होता है, याद रखना नेफ्रॉन का भाग होता है। ठीक है, चलिए बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा, बिल्कुल बिल्कुल। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि मूत्र का पीला रंग इनमें से किसकी मौजूदगी के कारण होता है, तो आपका आंसर क्या होगा? पित्त की वजह से होता है, लसिका की वजह से होता है, कोलेस्ट्रॉल की वजह से होता है, या यूरोक्रोम की वजह से होता है। तो यूरिन में जो येलोइश कलर आपको नजर आता है वो किसकी वजह से नजर आता है? सोचिए, समझिए और आंसर दीजिए।
वेरी गुड, बहुत बढ़िया यार, फटाफट अपना आंसर देते रहिए। क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब। हेनले का लूप उसी का एक पार्ट है। हेलो हिमांशी, बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा, और आंसर है यूरोक्रोम। ठीक है, बिल्कुल, यूरिन का जो कलर होता है वो यूरोक्रोम की वजह से पीला होता है। और अगर कोई आपसे पूछे कि यूरोक्रोम कहां बनता है तो आप उनको बताना कि हीमोग्लोबिन जब विघटित होता है, जब टूटता है, तो विघटित होने पर आपका यूरोक्रोम बनता है। ठीक है, और कोई अगर आपसे यह पूछ ले कि यूरोक्रोम बनने वाला अंग कौन सा है, तो हमेशा याद रखना यह प्लीहा या स्प्लीन में बनता है। ठीक है, स्प्लीन में बनता है। तो जब आपकी आरबीसी या हीमोग्लोबिन टूट जाते हैं तो उस कंडीशन की वजह से आपका यूरोक्रोम बनता है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं आगे की ओर। गुर्दे की कार्यात्मक इकाई कौन सी होती है? The functional unit of kidney is. Malchand Meghwal, urine की पीएच वैल्यू कितनी होती है? 5.5 से 6 के बीच में होती है। बताइए क्या होगा? क्या बात है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब दोस्तों, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर नेफ्रॉन। तो नेफ्रॉन ही इसकी यूनिट होती है। ठीक है, अप्रोक्सीमेट अगर देखा जाए तो बिल्कुल आप लोगों के द्वारा दिया हुआ जवाब एकदम सही है। ठीक है, एग्जैक्टली बिल्कुल सही जवाब nephron, nephron is a right answer. ठीक है, चलिए प्रभात, अब हमारे यहां पर इन science स्पेलिंग का कोई रोल नहीं होता। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। कृत्रिम गुर्दा निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? The artificial kidney work on which of following? The osmosis, परासरण, डिफ्यूजन, विसरण, डायलिसिस या फिर सक्रिय परिवहन। हेलो वैभव, अंकु मिश्रा जी, बहुत बहुत स्वागत आपका सर। आप आए, आप आते हैं तो हमारा गौरव अपने आप बढ़ जाता है सर।
क्या बात है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, एग्जैक्टली, बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब। हेलो अंशु, आंसर है डायलिसिस। ठीक है, तो जब आपकी किडनी खराब हो जाती है तो आप डायलिसिस के जरिए अपने किडनी को या किडनी में उपस्थित जो ब्लड है उसको छानने का काम करते हैं। वेरी गुड, अगले क्वेश्चन की बात बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? अगर आपसे कोई पूछे कि ह्यूमन बॉडी में यूरिया सबसे ज्यादा कहां पर होगा तो कहां होना चाहिए भाई? ब्लड में होना चाहिए, हृदय में होना चाहिए, यूरिन में होना चाहिए या पसीने में होना चाहिए? बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा भाई? क्या बात है यार, बहुत बढ़िया, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बिल्कुल बहुत अच्छी तैयारी चल रही है आप लोगों की यार, really appreciate to you, very good. और आंसर है यूरिन के अंदर होता है। ऑब्वियस, अगर देखा जाए तो यूरिन के अंदर सबसे ज्यादा यूरिया पाया जाता है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए, अगर हम बात करें कि डायलिसिस का प्रयोग किस प्रक्रिया को पूरा करने के लिए होता है, तो आपको क्या लगता है कि हम लोग डायलिसिस किसके लिए यूज करते हैं? फेफड़े, हृदय, यकृत और वृक्क। तो आपके हिसाब से डायलिसिस किसके लिए यूज में आता है दोस्तों? अभी अभी जस्ट अभी अभी क्वेश्चन पढ़ा था, आंसर सभी लोगों का सही होना चाहिए भाई। जस्ट अभी भी पढ़ा था डायलिसिस के बारे में। ऑस्मोसिस डिफ्यूजन क्या होता है बेटा? आपने अगर हम बात करें ऑस्मोसिस के बारे में तो भाई आप लोगों आपने परासरण के बारे में कभी सुना है कि परासरण क्या होता है? परासरण, ऑस्मोसिस क्या चीज होती है? आप कभी देखेंगे कि किसी द्रव का किसी झिल्ली में से गुजरना उसका परासरण कहलाता है और विसरण इसका उल्टा होता है। बिल्कुल सही जवाब किडनी, बिल्कुल सही जवाब, very good, exactly correct answer. अगले क्वेश्चन के बारे में बात करें तो स्वेदन यानी पसीना निम्न में से किसके लिए महत्वपूर्ण होता है? शरीर की गंध को निकालने के लिए, सामान्य स्वास्थ्य के सुधार के लिए, त्वचा के रंध्र को खोलने के लिए या शरीर के तापमान का विनियंत्रीकरण करने के लिए। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा?
बिल्कुल high concentration to low concentrations. जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? क्या बात है, बिल्कुल सही जवाब, आंसर डी इज करेक्ट। ठीक है, शरीर के तापमान को विनियंत्रित करने के लिए आपको पसीना क्यों आता है? क्योंकि आपकी बॉडी के टेम्परेचर को आपके बाहर के टेम्परेचर के साथ में एक इक्विलिब्रियम पोजीशन में लेकर आना होता है। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं आपकी बॉडी में सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मानव रक्त में, मानव रक्त में पाया जाने वाला एक महत्वपूर्ण यौगिक इनमें से कौन सा है? ठीक है, यूरिक एसिड, यूरिक एसिड है, कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम ऑक्सलेट या कैल्शियम सल्फेट। मानव रक्त पत्थर में पाया जाने वाला, स्टोन में पाया जाने वाला एक प्रमुख यौगिक कौन सा है? ठीक है, तो जल्दी बताइए रेनल स्टोन किसको कहते हैं? जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? क्या बात है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। बिल्कुल ज्यादातर यहां पर अगर देखा जाए तो आंसर है कैल्शियम ऑक्सलेट। ठीक है, calcium oxalate is the right answer. ठीक है, क्या आप में से कोई है जो मुझे कैल्शियम ऑक्सलेट का फॉर्मूला बता सके? क्या आप में से कोई भी है जो मुझे कैल्शियम ऑक्सलेट का फॉर्मूला बता सके? कैल्शियम ऑक्सलेट का फॉर्मूला क्या होगा? Anyone else?
चलिए कोई बात नहीं, जिस, जिसको भी पता हो वो प्लीज जल्दी से जल्दी यहां पर लिख देना। अगर हम बात करें हेनले के लूप के बारे में, तो जो हेनले का लूप होता है वो इनमें से किससे संबंध रखता है? उत्सर्जन तंत्र से, प्रजनन तंत्र से, मूत्र जनन तंत्र से या तंत्रिका तंत्र से? आपके हिसाब से हेनले का लूप इनमें से किससे संबंध रखता है? फ्रोजन, तनीषा नहीं, विक्की बिल्कुल सही जवाब, C A C two O four. Very good Manisha, Lokesh. चलिए बताइए आपके हिसाब से हेनले का लूप किससे संबंध रखता है? पंकज जी बहुत बहुत स्वागत सर आपका। नहीं, इसकी कोई रेमेडीज नहीं है। जो लोग कम पानी पीते हैं और कैल्शियम बहुत अधिक मात्रा में लेते हैं उनकी बॉडी में स्टोन बनता रहता है। Answer A is correct. Henle का लूप हमेशा उत्सर्जन तंत्र से रिलेट करता है, ठीक है। अगर आप देखें तो कुछ इस तरह का आपका बोमेन कैप्सूल होता है, ये ग्लोमेरुलस होता है, यहां से कुछ इस तरीके के रूप में नलिकाएं निकलती होती हैं, तो आपको ये जो नलिकाएं नजर आती हैं ये सारी की सारी हेनले होती है। ये हेनले लूप होता है और हेनले लूप में पता है क्या होता है? हेनले लूप में कंसंट्रेशन होता है, वाटर कंसंट्रेशन, ठीक है। तो यूरिन को, यूरिन में जो जितना भी इंपॉर्टेंट वाटर होता है उसको एब्जॉर्ब कर लिया जाता है और सांद्र बनाया जाता है मूत्र को, ताकि जितनी भी बॉडी के अंदर पानी की जरूरत हो वो खत्म ना हो, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है यहां पर, और आंसर होगा क्या? Excretory system. वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि सामान्यतः निषेचन कहां पर होता है तो आपका जवाब क्या होगा? फैलोपियन ट्यूब में होता है, यूट्रस के अंदर होता है, सर्विक्स के अंदर होता है, या फिर वॉल्वा यानी वजाइना के अंदर होता है। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। बिल्कुल मालचंद मेघवाल, मुझे पता है कि आप मेरा टेस्ट ले रहे थे पहले, आपको लगता है कि सर को नहीं पता होगा, है ना, तभी पूछ रहे थे हेनले का लूप क्या होता है। I know बेटा।
नहीं नहीं बेटा, इसके जवाब में बहुत कंफ्यूजन आ रहा है ज्यादातर लोगों का। एक्चुअल में अगर देखा जाए तो answer A is correct, fallopian tube. ठीक है, फैलोपियन ट्यूब में ही फर्टिलाइजेशन होता है। ठीक है, बिल्कुल fallopian tube is the right answer, exactly बिल्कुल सही जवाब है फैलोपियन ट्यूब। ठीक है, इसीलिए जब फैलोपियन ट्यूब को बांधा जाता है तो उसको ट्यूबेक्टोमी के नाम से जाना जाता है, जिसको मादा नसबंदी कहते हैं। ठीक है, तो निषेचन रोकने के लिए ही ये होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हां बिल्कुल Akash, thank you so much. अगले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। गर्भाशय में विकसित हो रहे भ्रूण को किस संरचना के द्वारा पोषण मिलता रहता है? फैलोपियन ट्यूब के द्वारा मिलता है, गर्भाशय के द्वारा मिलता है, प्लेसेंटा के द्वारा मिलता है, या इनमें से किसी के द्वारा नहीं मिलता? जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। वेरी गुड यार, एग्जैक्टली बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा, वेरी गुड, क्या बात है, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब, आंसर इज प्लेसेंटा। ठीक है, एग्जैक्टली बिल्कुल सही जवाब, प्लेसेंटा एक वाटर कवरिंग एरिया और प्लेसेंटा से ही मिलता है उसको, बिल्कुल सही जवाब, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गर्भाशय में मानव भ्रूण किस द्रव में तैरता रहता है? ध्यान से सुनना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि in which fluid does human foetus float in the uterus. Placenta होता है, प्लेसेंटा में पानी भरा होता है, पानी कौन सा है? एक कोरियोनिक लिक्विड, एक एमनियोटिक लिक्विड, प्लेसेंटल लिक्विड, या इनमें से कोई नहीं। आपके हिसाब से कौन सा लिक्विड भरा होता है? बिल्कुल बिल्कुल डेफिनेटली, आकाश प्रजापति बेटा, प्लेसेंटा एक कवरिंग एरिया है इन यूट्रस, ठीक है, एक बैग है, उस बैग में फीटस भ्रूण जो है वो रोपित होता है। Very good, amniotic fluid is a right answer, exactly correct answer यार, बहुत बढ़िया, very well done, exactly correct answer आप सभी के द्वारा। I really appreciate यार कि आप लोगों को यहां तक चीजें एग्जैक्टली पता है, बहुत बढ़िया, very good, very good Naveena, amniotic fluid बिल्कुल सही जवाब। चलिए अगर हम बात करें तो combination of two gametes is called, दो युग्मक के संयोजक को क्या कहते हैं? निषेचन, परिवर्धन सूचांक, पुनर्जनन या परगम। आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? दो युग्मकों का संयोजन क्या कहलाता है आपके हिसाब से? दो युग्मकों का संयोजन क्या कहलाता है? यह परागमन है एक्चुअल में, परगम नहीं है, यह परागमन है जिसको ट्रांसपोर्ट के नाम से जाना जाता है ना। क्या कहते हैं इसको? क्या बात है यार, रियली अप्रिशिएट, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब और आंसर है निषेचन, फर्टिलाइजेशन। ठीक है, होता क्या है? यह है स्पर्म, ठीक है, और यह है एग, तो इन दोनों का आपस में जुड़ जाना, ठीक है, क्या कहलाता है? फर्टिलाइजेशन कहलाता है। ठीक है, वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु हम किसी एक वस्तु का प्रयोग करते हैं, वो बताइए इनमें से कौन सी है? हम एक्सरे से पता लगा देते हैं, गामा रे से पता लगाते हैं, अल्ट्रासाउंड से पता लगाते हैं या अल्ट्रावायलेट किरणों से पता लगाते हैं। वेरी गुड यार, वेरी वेल डन।
बिल्कुल सही जवाब, एग्जैक्टली आप लोगों के द्वारा दिया हुआ आंसर बिल्कुल सही है और आंसर है अल्ट्रासाउंड। ठीक है, तो एक्चुअल में देखा जाए तो वो क्या होता है, अल्ट्रासाउंड होता है। बिल्कुल दोस्तों, आपका द्वारा जवाब बिल्कुल यहां पर सही दिया हुआ है, बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर हम बात करें भ्रूण के विकास के लिए तो आप बता सकते हैं कि भ्रूण के विकास के लिए निम्नलिखित में से किस अंग के द्वारा खाद्य पूर्ति की जाती है? यूट्रस यानी गर्भाशय द्वारा, बीजांडसन द्वारा, या अंडाशय द्वारा, या अपरापोषिका के द्वारा। ठीक है, आपके हिसाब से किसके द्वारा खाद्य पूर्ति दी जाती है? बिल्कुल सोनोग्राफी बोल सकते हैं। चलिए अगर यहां पर हम देखें तो बिल्कुल यहां पर जो आंसर होगा वो होगा डी, अपरापोषिका इसको कहते हैं। इसका नाम एलेंटिस कहलाता है और ये क्या करती है, ये माता को बच्चे के साथ में जोड़ने का काम करती है। ठीक है, तो जितना भी ब्लड जो ट्रांसपोर्टेशन होता है या फिर उसकी कोई खाद्य पूर्ति होती है, इसी के द्वारा तय की जाती है। आंसर यहां पर बिल्कुल सही है आपके द्वारा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मुख से लेने द्वारा ले, मुख के द्वारा लेने वाले गर्भ निरोधक गोलियां निरोध करते हैं किसका? ठीक है, अंडोत्सर्जन का, निषेचन का, गर्भधारण का या शुक्राणु के गर्भाशय में प्रवेश का। बिल्कुल राजा वर्मा, राजन वर्मा कह सकते हैं। Very good Manish, Manisha, exactly frozen Tanisha, बिल्कुल, अगर हम यहां पर बात करें तो ये सभी के सभी जो हैं अनवांटेड प्रेगनेंसी को रोकने का काम करते हैं, ठीक है। Answer C is correct. Actual में अगर देखा जाए तो ये जितने भी कॉन्ट्रासेप्टिक पिल होती हैं, जितनी भी कॉन्ट्रासेप्टिक पिल्स होती हैं, ये सारी की सारी हार्मफुल हैं, ठीक है। और ये किससे बनती है? ये बनती है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन से, ठीक है। तो ये एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन से बनती हैं और इनके उपयोग से महिला अनफर्टिलाइज, नॉन फर्टिलाइज या बांझ भी हो सकती है, ठीक है। इसीलिए बहुत खतरनाक चीज होती है, जितना हो सके इन सारी चीजों से बचना चाहिए, ठीक है। एक्चुअल में अगर देखा जाए तो बहुत ही खतरनाक चीज है और कॉन्ट्रासेप्टिव पिल जो होती है वो बहुत ज्यादा हार्मफुल होती है और इसी वजह से इसमें कई बार यूट्रस कैंसर होना भी जो है वो बेसिकली देखा गया है कि बहुत सारी महिलाओं को गर्भाशय कैंसर भी हुआ है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है यहां पर, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। Progesterone are gland frozen, frozen Tanisha gland नहीं होती, हार्मोन होते हैं बेटा, और इनको कृत्रिम रूप से भी काम में लिया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति टेस्ट ट्यूब बेबी की परिघटना को सही रूप से निरूपित करती है? अगर यहां देखा जाए तो जब भ्रूण बनने की प्रत्येक प्रक्रिया टेस्ट ट्यूब में होती है, जब भ्रूण का विकास टेस्ट ट्यूब में होता है, अब निषेचन बाहरी होता है और विकास आंतरिक होता है, निषेचन आंतरिक होता है और विकास बाहरी होता है। आपके हिसाब से टेस्ट ट्यूब बेबी जो है वो किस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है? आंसर देकर बताइए। वेल वेलकम तनीषा। हाँ बिल्कुल एस्ट्रोल भी होता है। Very well done, exactly your answer is correct, answer C, ठीक है। अगर देखा जाए तो फर्टिलाइजेशन ट्यूब में करवाया जाता है, टेस्ट ट्यूब में करवाया जाता है, लेकिन एक्चुअल में अगर देखा जाए तो जो फॉर्मेशन होगा, जो ग्रोथ होगी वो इंटरनल होगी, ठीक है। क्योंकि दुनिया में ऐसा कुछ नहीं बना जो किसी बच्चे को, किसी संतान को बाहर किसी टेस्ट ट्यूब के अंदर जो है वो जनरेट कर सके, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो फर्टिलाइजेशन जो होगा वो एक्सटर्नल होगा, लेकिन ग्रोथ तो इंटरनल ही होगी, ठीक है, ये एक बहुत बड़ी बात है। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको 100 डेसिबल की नॉइज सुनाई दे तो आपके हिसाब से वो क्या होगा? सुनाई भर देने वाली आवाज होती है, सामान्य वार्तालाप होती है, शोर शराबे वाली आवाज है, या यंत्र कारखाने के शोर से निकलने वाली आवाज है। 100 डेसिबल। राजन, अगर हम बात करें टेस्ट ट्यूब बेबी के बारे में तो स्पर्म लेते हैं किसी भी आ, मेल से और ओवरी में से लिया जाता है एग, दोनों को फर्टिलाइज कराया जाता है टेस्ट ट्यूब के अंदर, ठीक है। टेस्ट ट्यूब में जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो दोबारा से माता के गर्भ में इसको इंजेक्ट कर दिया जाता है। यही प्रोसेस टेस्ट ट्यूब बेबी कहलाती है या इन विट्रो फर्टिलाइजेशन आईवीएफ के नाम से जानी जाती है। वेरी वेलकम. एग्जैक्टली, इसको हम शोर शराबे वाली आवाज कहें नहीं, गली नहीं कहेंगे। एक्चुअल में देखा जाए तो ये शोर शराबा है बहुत ज्यादा, ठीक है। 100 डेसिबल अपने आप में एक बहुत चैलेंजिंग वाला मामला होता है, बहुत तेज आवाज होती है अगर देखा जाए तो। बिल्कुल यहां पर जो आपके द्वारा दिया हुआ जवाब है वो बिल्कुल ठीक है। Very good, exactly your answer is correct. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर दो लोग आपस में बात करें और सामान्य बात करें तो आपके हिसाब से कितने डेसिबल की ध्वनि उत्पन्न होनी चाहिए? 5 डेसिबल, 10 डेसिबल, 30 डेसिबल या 100 डेसिबल? स्पर्म तो एक ही होता है। अच्छा, कितने आवर जीवित रहता है? अप्रोक्सीमेट अगर देखा जाए तो 36 आवर के आसपास जीवित रह सकता है। Very good evening, very good. 5 decibel तो बहुत छोटी हो जाती है।
बिल्कुल सामान्य बातचीत के बारे में बात करें तो आंसर होगा आपका 30 डेसिबल। 25 से 30 डेसिबल के बीच में आप आराम से, चुपचाप तो नहीं लेकिन बहुत ढंग से बात कर सकते हैं, ठीक है। तो एक्चुअल में देखा जाए तो ये आपके लिए एक बहुत ही लॉजिकल, बहुत ही अच्छे से सुनाई देने वाली आवाज होती है, ठीक है। वेरी गुड। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। आपके हिसाब से कितना डेसिबल से अधिक ध्वनि आपके लिए हानिकारक मानी जाती है? आप कौन सी आवाज को ज्यादा नहीं सुन सकते आपके हिसाब से? Sir how to get the course from Unacademy? Frozen Tanisha, आप कौन सा कोर्स लेना चाहते हैं? Very good Sitaram is right. 80 से ऊपर जितनी चीजें आपको सुनाई दे वो सारी की सारी आपके लिए हानिकारक ही होती हैं, ठीक है, शोर ही होती है। और अगर 120 के ऊपर पहुंच जाए तो पागलपन का कारण बन सकती है, ठीक है। तो 120 से अगर पहुंच जाए तो पागलपन का कारण बन, बन सकती है। Sir for class 10, Frozen Tanisha Unacademy पर जाइए, जाने के बाद में एनसीईआरटी का उसमें खोलिए ऑप्शन, सीबीएसई का ऑप्शन खोलिए, क्लास 10 को क्लिक कीजिए, आपको सब्सक्रिप्शन वहां पर नजर आ जाएगा। जिस भी मंथ का आप लेना चाहते हैं, आपसे रेफरल कोड पूछेगा, रेफरल कोड है AMIRYT और आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Very good Gobi warning gaming. चलिए अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। मनुष्यों के लिए शोर सीमा करीब करीब होती है कितनी? 45 डेसिबल, 85 डेसिबल, 125 डेसिबल या 155 डेसिबल? वेरी गुड, कोई बात नहीं बेटा, आपको जब भी क्वेश्चन मिले आप आंसर देना शुरू कर दीजिए। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब, 45 डेसिबल अगर देखा जाए तो एक अच्छी होती है, ठीक है। इसके ऊपर आप शोर को ज्यादा नहीं सुन सकते, आपके कानों में प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाएगी धीरे धीरे। आपने देखा होगा कि जो लोग बहुत ज्यादा ईयरफोन लगाते हैं, बहुत ज्यादा कानों में ईयरफोन लगाकर सुनते हैं और बहुत ज्यादा तेज आवाज से सुनते हैं, उनको माइग्रेन की प्रॉब्लम हो जाती है और कई बार उनमें चिड़चिड़ापन पैदा होता है, बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं। तो यह भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। अगले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि डायनामो क्या काम करता है, तो आपके हिसाब से डायनामो क्या काम करेगा? क्या किसी मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करेगा, किसी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में चेंज करेगा, या किसी हाई पोटेंशियल को जनरेट करने वाला है, या किसी लो वोल्टेज को जनरेट करने वाला है? वेरी गुड गोबी। डायनामो का काम आपके हिसाब से क्या होता है? क्या करता है dynamo? Very good Dinesh Yadav, मैं मनीषा, ओके फाइन, अपनी आईडी से आओ बेटा। बिल्कुल सही जवाब, आंसर है डायनामो किसी मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करने का काम करता है। बिल्कुल सही जवाब दोस्तों। अगर आप देखें तो किसी भी मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करने का काम आपके डायनामो के द्वारा किया जाता है। एग्जैक्टली आप लोगों का आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है। डायनामो जनरेटर, जनरेटर क्या काम करता है? फ्यूल लाके डालते हैं, इंजन चलता है और क्या बनती है? करंट बनता है, ठीक है। तो convert mechanical energy into electrical energy. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर कोई आपसे पूछे अर्धचालक के बारे में, सेमीकंडक्टर के बारे में, तो आपके हिसाब से इन सभी के अंदर सेमीकंडक्टर कौन सा है? अच्छा अच्छा, पंकज सर ने वापस क्लास साढ़े नौ बजे लगा दी क्या? बात करनी पड़ेगी पंकज सर से दोबारा, परेशान करते हैं बच्चों को। बिल्कुल जफर, तो निम्नलिखित में से कौन सा अर्धचालक है आपके हिसाब से? Very good Himanshi, very good Frozen, Uttam, Lokesh, Gobi, Hitesh, Janvi, Vaibhavi, Nidhi, Manisha, Ravikant. Very good, answer is germanium. बिल्कुल जर्मेनियम एक सेमीकंडक्टर के रूप में जाना जाता है। आपका जवाब बिल्कुल सही है प्रभात, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? निम्न में से कौन सा अर्धचालक, कौन सा सेमीकंडक्टर है जो ट्रांजिस्टर में प्रयुक्त होता है? तांबा, जर्मेनियम, ग्रेफाइट या चांदी? Very good Naveena, very good Rupa. Aluminium is conductivity, a conduct of good conductor of electricity. Tanisha, ठीक है भैया, मैं आपको कृष्ण बोलूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। Krishna, again germanium is a right answer, very good, क्योंकि ये भी एक तरीके से देखा जाए तो कंडक्टर है और गुड कंडक्टर है, ठीक है। ग्रेफाइट गुड तो नहीं है बट कंडक्टर तो है ही, ठीक है। चांदी सबसे अच्छा चालक होता है, वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर आप किसी अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में परिवर्तित करना चाहते हैं तो वो क्या कहलाता है? इन्वर्टर, रेक्टिफायर, ट्रांसफॉर्मर या ट्रांसमीटर? हां दीपक पूछो क्या क्वेश्चन है। वेरी गुड, बिल्कुल सीताराम, वेरी गुड उत्तम। इसको रेक्टिफायर के नाम से जानते हैं। देखो इसको इस तरीके से याद करें, एसी और डीसी। जब आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी होती है, जब आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी होती है तो क्या होता है, आपके घर में इन्वर्टर लगा होता है ना भाई, तो क्या होता है कि बैटरी के अंदर एसी डीसी में कन्वर्ट होता है रेक्टिफायर के जरिए। किसके जरिए? रेक्टिफायर। रेक्टिफायर को और क्या कहते हैं? दिष्टधारी के नाम से भी जानते हैं।
ठीक है, और जैसे ही आपके घर में करंट चला जाता है और लोग पूछते हैं कि भैया पूरे मोहल्ले में तो करंट नहीं आ रहा, आपके घर में लाइट कैसे आ रही है, तो आप कहते हैं साहब हमारे यहां तो इन्वर्टर चल रहा है। इन्वर्टर का मतलब आपका जो डीसी करंट था वो एसी के अंदर कन्वर्ट हो रहा है। तो ये क्या है? इन्वर्टर होता है। याद रखना, जब आप एसी से डीसी में परिवर्तित करते हैं तो रेक्टिफायर का यूज करते हैं, और जब डीसी एसी में परिवर्तित होता है तो वो इन्वर्टर होता है। ठीक है, बिल्कुल करेक्ट आंसर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ट्रांसफर ट्रांसफॉर्मर क्या काम करता है? एसी को डीसी में बदलता है, डीसी को एसी में बदलता है, डीसी वोल्टेज के उपचयन करने के लिए या एसी वोल्टेज का उपचयन या अपचयन करने के लिए। बिल्कुल विक्की, तो ये याद करने का तरीका है भाई, है ना, ऐसे याद कर लेते हैं इसको। वेरी गुड निकिता, हितेश, जितेंद्र, बिल्कुल बिल्कुल आंसर डी इज करेक्ट. ठीक है, तो क्या काम करता है? वोल्टेज को अप एंड डाउन करने के लिए लगाया जाता है। इसीलिए ट्रांसफार्मर दो तरह के होते हैं, एक होता है स्टेप अप और एक होता है स्टेप डाउन। ठीक है, तो उच्चाई और अपचाई होता है। बिल्कुल, मैं 9 बजे लाइव आता हूं कृष्णा। अगले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। बोतल का दूध पीने वाले बच्चों की तुलना में मां का दूध पीने वाले बच्चे बच्चों में निम्नलिखित में से कौन से विशिष्ट लक्षण होते हैं, कौन से स्पेशल लक्षण होते हैं आपके हिसाब से? It will be not stepped, वो दीर्घकाय नहीं होता, उसमें रोगों की प्रतिरोधक क्षमता अधिक होती है, विटामिन और प्रोटीन अधिक मिलते हैं, या उसकी लंबाई असामान्य वृद्धि होती है। ठीक है, आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। जैसा कि आप सभी को पता है, आप मेरे साथ में Unacademy पर जुड़ सकते हैं और Unacademy लर्निंग ऐप पर जुड़ने के लिए आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, लिंक को फॉलो कीजिए और सुबह 9 बजे मेरी थ्योरी क्लास में आइए। बिल्कुल आप सभी का वहां पर बहुत बहुत स्वागत है।
वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। आंसर है उनमें रोग प्रतिरोधक क्षमता अधिक होगी, उनकी जो इम्यूनिटी है वो बहुत अच्छी होगी। और इम्यूनिटी अच्छी होने का मतलब पता है क्या होता है? क्योंकि मां के दूध में सबसे ज्यादा जो एंटीबॉडी पाई जाती है वो होती है आईजीए, इम्यूनोग्लोबिन ए एंटीबॉडी सबसे ज्यादा पाई जाती है। इसी वजह से जो मां का दूध पीने वाले बच्चे होते हैं वो इंटरनली बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूध पिलाने वाली जो मां होती है उसको प्रतिदिन कितने ग्राम प्रोटीन की जरूरत पड़ती है आपके हिसाब से? 20 ग्राम, 30 ग्राम, 70 ग्राम या 100 ग्राम? यानी इतना तो उनको मिलना चाहिए ही चाहिए। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा। Thank you so much Krishna. बिल्कुल एग्जैक्टली आंसर आप लोगों का बिल्कुल सही है और आंसर है अप्रोक्सीमेट 70 ग्राम तो होना ही चाहिए। तो 70 ग्राम प्रोटीन के आसपास अगर मिलता रहेगा तो माता सही रहेगी। ठीक है, तो ये बहुत ही जरूरी है। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा, बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सामान्य क्रियाशील महिला के लिए प्रोटीन की आवश्यकता कितनी होती है? ठीक है, जो दूध नहीं पिलाती लेकिन काम करती है, ऐसी महिलाओं के लिए कितने प्रोटीन की जरूरत आपके हिसाब से होनी चाहिए? सर चाइल्ड क्या पिलाए हाइट बढ़ाएं? चाइल्ड को क्या पिलाएं हाइट बढ़ाने के लिए? एक्चुअल में अगर देखा जाए तो हाइट अपने आप ही बढ़ जाती है, लेकिन हाँ ये है कि थोड़ा सा उसको आप लटकवा सकते हैं। इसके अलावा जो बॉन हॉर्लिक्स वगैरह जो आता है उससे भी जो है हाइट बढ़ती है। इसके अलावा कोई भी स्टेरॉइड देने की जरूरत नहीं है। स्टेरॉइड बहुत खतरनाक चीज होते हैं, अपने आप चीजें जो है वो सही हो जाएंगी, डोंट वरी। एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो 40 से 46 ग्राम के आसपास अगर कार्यशील महिलाओं को मिलता रहे तो वो आपके लिए बहुत ही, वो उनके लिए बहुत ही बेनिफिट होता है। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। तो 46 gram is a right answer. अगर कोई आपसे पूछे कि इनमें से, इन भोज्य पदार्थों में से किसमें सभी अनिवार्य अमीनो अम्ल उपस्थित होते हैं, यानी सबसे ज्यादा अमीनो अम्ल किसमें पाए जाते हैं, तो आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? दूध, चावल, अंडा या सोयाबीन?
स्किपिंग करने से भी हाइट बढ़ती है, बिल्कुल। Very good Vaibhavi, very good Manisha, Yatendra, yes answer is correct. Answer है सोयाबीन, बिल्कुल सही जवाब। सोयाबीन में सबसे ज्यादा प्रोटीन पाई जाती है, अप्रोक्सीमेट 42% प्रोटीन पाई जाती है और सभी प्रकार के अमीनो अम्ल उपस्थित होते हैं। बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि गोल्डन राइस जो होता है, ये गोल्डन पैडी नहीं है, ये गोल्डन राइस है, धान चावल को कहते हैं, तो गोल्डन राइस में किसकी मात्रा सबसे ज्यादा पाई जाती है? विटामिन बी की, ए की, सी की या के की? चलिए गोपी कृष्णा, कोई बात नहीं, it's okay. Very good Jyoti, very good Lokesh, Manisha, Nikita, Zafar, Rajesh, Rajan, Sachin, Hitesh, Janvi, Vaibhavi. चलिए बहुत बढ़िया, एग्जैक्टली बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा, और आंसर है विटामिन ए। तो जो गोल्डन राइस होता है उसमें विटामिन ए की मात्रा सबसे ज्यादा पाई जाती है। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। रूपा, वेरी वेल डन। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। बताइए कि इनमें से कौन सा सही मेल आपको नजर नहीं आता। एस्कॉर्बिक एसिड से स्कर्वी डिजीज होती है, थायमिन से बेरी बेरी, विटामिन ए से नाइट ब्लाइंडनेस होती है, विटामिन के रक्त जमना। आपके हिसाब से कौन सा इसमें सही नहीं है, सोचकर आंसर बताइए। कौन सा आंसर सही नहीं है? बिल्कुल सही जवाब यहां पर विटामिन ए। विटामिन ए से कलर ब्लाइंडनेस नहीं होती, नाइट ब्लाइंडनेस होती है।
नाइट ब्लाइंडनेस होती है, ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट है। वेरी गुड यार, बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। दूध को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम रेनिन और लैक्टेज मानव शरीर में कितने वर्ष की आयु के बाद में गायब हो जाते हैं? आप सभी को पता है कि बच्चे दूध पीते हैं, इसीलिए उसको पचाने में आठ से ज्यादा प्रकार के रेनिन एंजाइम पाए जाते हैं। तो बताइए कि कितने टाइम के बाद में वो हट जाएंगे? वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। और नहीं नहीं, आंसर है आठ साल। आठ साल तक आते आते पूरी तरीके से खत्म हो जाते हैं। तो eight year is a right answer, आठ साल बिल्कुल सही जवाब है। अगले क्वेश्चन, चलिए क्वेश्चन की समाप्ति यहीं पर होती है, तो आप सभी से मैं विदा लेता हूं। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। कल ऑफ रहेगा, तो वेडनेसडे को यानी कल क्लास नहीं होगी, सॉरी मुझे कहीं जाना है और बहुत इंपॉर्टेंट कोई काम है, तो कल के लिए मैं आपसे माफी चाहता हूं। मैं अब आपको मिलूंगा थर्सडे को, परसों को हम लोग वापस मिलेंगे और चर्चा करेंगे बहुत सारे क्वेश्चंस के बारे में। तब तक के लिए thank you so much, please like share subscribe the session. Good night, Shabba.